हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी अच्छे होंगे। आज हम आपको भारत महोत्सव घुमाएंगे दोस्तों। आज हम भारत महोत्सव घूमने आए हैं। तो हम चार बजे के करीब आए थे यहाँ पर। तो यहाँ मैंने बहुत ज़्यादा भीड़ देखी, तो मैंने सोचा ये वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लगेगी, क्यों ना हम आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर करें। तो देखिए यहाँ पर टिकट मिल रहा है और कोरोना के बाद पहली बार इतनी भीड़ दिखाई दी है दोस्तों। तो महोत्सव चल रहा है, ये भारत महोत्सव है और यहाँ पर संडे के दिन बहुत ज़्यादा भीड़ हो रही है। लखनऊ में जो महोत्सव लगा हुआ है इस वक्त चल रहा है और अभी ये चौदह तारीख तक रहेगा। तो यहाँ पर देखिए कितनी लंबी लाइन लगी हुई है। अंदर जो एंट्री लेने के लिए लोग हैं तो उनको लाइन लगाकर ही अंदर जाने दिया जा रहा है। टिकट सभी के हाथ में होना चाहिए और उसके बाद ही एंट्री होगी। ये गार्ड आगे लगे हुए हैं जो कि सबका टिकट चेक कर रहे हैं। चालीस रुपये टिकट है यहाँ का। और इस बार महोत्सव में बहुत ज़्यादा भीड़ है और सामान भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है इस टाइम, क्योंकि हर बार महोत्सव लगता था तो सामान बहुत ज़्यादा महंगा था, लेकिन इस बार जो लगा हुआ है तो सामान सस्ता है। कोई भी आ सकता है, अमीर आदमी या गरीब आदमी, कोई भी मेला घूम सकता है, इस महोत्सव का आनंद ले सकता है। और बहुत सारा सामान भी यहाँ पर है, ताकि हम अभी अंदर जाएंगे तो हम आपको पूरा दिखाएंगे। अभी हम आपको दिखा रहे हैं कि टिकट जहाँ पे मिलता है वहाँ पे कितनी भीड़ है। चार बजे का टाइम है और अभी भीड़ बढ़ ही रही है क्योंकि संडे है और सभी फ्री हैं, इसलिए संडे को बहुत ज़्यादा भीड़ है। तो ये टिकट चेक कर रहे हैं, ये गार्ड हैं जो कि गेट पे खड़े हुए हैं और अब हम सभी लोग अंदर आ गए हैं। तो अंदर का नज़ारा कुछ आप लोग देख सकते हैं इस तरह से कि कितना बड़ा महोत्सव लगा हुआ है। बच्चों के लिए तरह तरह के झूले भी हैं यहाँ पर और सामान तो बहुत ज़्यादा है, सस्ता सामान भी है, आप जो भी लेना चाहें। यहाँ पे अचार वगैरह भी बहुत ज़्यादा बिक रहा है। और ये देखिए स्टॉल लगे हुए हैं जगह जगह पे, छोटे छोटे पत्थर का भी सामान बहुत बढ़िया बढ़िया सा है, लकड़ी का सामान भी यहाँ पे बहुत अच्छा है और कपड़े तो बहुत ही ज़्यादा सस्ते मिल रहे हैं, एकदम लूट मची हुई है दोस्तों, क्योंकि सर्दियों का मौसम है। और ये स्वेटर हैं, सब वूलन कपड़े हैं, ब्लेजर हैं, तो महिलाएं बहुत ज़्यादा खरीद रही हैं ऊनी कपड़े, क्योंकि इस टाइम सर्दी है और बच्चों के लिए भी कपड़े अच्छे अच्छे मिल रहे हैं। अगर आप लोग महोत्सव घूमने नहीं आए हैं तो आ सकते हैं, यहाँ पर सामान बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, आप अपने बजट में यहाँ से ख़रीदारी कर सकते हैं। बहुत दूर दूर से लोग आ रहे हैं, तो आप देख सकते हैं कि महिलाएं ज़्यादा खरीद रही हैं, ख़रीदारी महिलाएं ही कर रही हैं कपड़ों की। और यहाँ पर दो सौ, तीन सौ, चार सौ, डेढ़ सौ इस तरह से कपड़े भी मिल रहे हैं। इससे पहले इतना सस्ता महोत्सव मैंने नहीं देखा था दोस्तों। और ये देखिए हर माल चालीस रुपए का है, या प्लास्टिक का सामान बिक रहा है और हर माल चालीस रुपए का ये दे रहे हैं।
अभी हम आपको कॉस्मेटिक भी दिखाएंगे। कॉस्मेटिक का सामान भी बहुत सस्ता है, जहाँ पे हर सामान साठ रुपए में है। ये लकड़ी का सामान है पूरा, ये लकड़ी का सारा सामान है जो कि आप घर में डेकोरेशन के लिए ले जा सकते हैं। और जहाँ भी जाएंगे आपको कपड़े का स्टॉल बहुत दिखाई देगा। ये देखिए यहाँ पर फिर से कपड़े लगे हुए हैं। यहाँ पर पूरा लेडीज़ कलेक्शन है, लेडीज़ों के लिए ब्लेजर हैं, कोट हैं, सब कुछ यहाँ पर मिल रहा है। और ये बाहर भी इन्होंने कपड़े लगा रखे हैं, ये कपड़े भी बहुत सस्ते हैं। बच्चे तो महोत्सव देखकर थक ही नहीं रहे हैं, क्योंकि बच्चे कई बार घूम चुके हैं और बार-बार जाने की जिद करते हैं। हम भी तीन बार जा चुके हैं और अभी हमारा एक दो चक्कर और होगा दोस्तों। अगर आप लोग नहीं आए हैं तो ज़रूर आइए, महोत्सव ज़रूर देखिए, बच्चों को भी लेकर आइए, क्योंकि बच्चों के लिए यहाँ पर झूले भी लगे हुए हैं और बहुत बड़े-बड़े झूले लगे हैं। आपके बच्चे भी खुश हो जाएंगे। अभी सुनने में आ रहा है कि चौदह दिसंबर तक ही ये महोत्सव चलेगा, लेकिन हर बार महोत्सव बढ़ जाता है। हो सकता है अभी ये चार पाँच दिनों के लिए आगे भी बढ़ जाए। तो आप लोग बिल्कुल आइए बच्चों को लेकर के, बच्चों को एंजॉय कराइए, आप लोग भी एंजॉय करिए, बहुत अच्छा लगेगा। देखिए कपड़े किस तरह से बेचे जा रहे हैं, डांस करते हुए ये कपड़े बेच रहे हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खुश हैं। इन्होंने कपड़े यहाँ पर लगाए हुए हैं, सेल लगाई थी और बहुत ज़्यादा लोग आ रहे हैं इनकी दुकान पे, तो ये बहुत खुश हैं और सभी उन्हीं कपड़े खरीद रहे हैं। उन्हीं कपड़ों का ही सीज़न है दोस्तों, तो कपड़े तो बिकेंगे ही। तो आप लोग देखिए हम आगे आ चुके हैं। यहाँ पर बहुत बड़ा फील्ड है, तो इधर ही खाने की भी दुकानें हैं। यहाँ पर भुट्टे बहुत ज़्यादा बिक रहे हैं, लोग भुट्टे खूब खा रहे हैं। और भेलपूरी यहाँ पर बहुत अच्छी बनाते हैं, तो सब लोग भेलपूरी भी खा रहे हैं। पीछे की तरफ आप जाएंगे तो आपको झूले दिखाई देंगे। ये रात हो गई, हम लोग चार बजे आए थे और निकलते निकलते यहाँ से हमको छः बज गया है। तो देखिए लाइट वाले भी सारे आइटम हैं जिनकी लाइटें जल रही हैं, प्लास्टिक के खिलौने हैं लाइट वाले, जिसे बच्चे बहुत पसंद करते हैं। और ये रेस्टोरेंट है, तो यहाँ पर हर जगह का आइटम है, राजस्थानी आइटम भी है और सब कहीं का है। आप लोग आइए और देखिए। ये देखिए झूले लगे हुए हैं, निकलते समय रात हो रही है तो सभी झूलों पर भी लाइट लग गई है, जगमग जगमग हो रहा है, बहुत सुंदर लग रहा है देखने में। और अब हम लोग जा रहे हैं घर, क्योंकि रात हो गई है और भीड़ बहुत ज़्यादा है। अगर आप बच्चों को लेकर के आएँ तो अपने बच्चों का हाथ ज़रूर पकड़े रहें, बच्चों का ध्यान ज़रूर रखें। और अगर आप पर्स है आपके पास, पैसे हैं, तो वो भी आप संभाल कर रखें, क्योंकि यहाँ पर भीड़ बहुत ज़्यादा है। कितने समय क्या हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता, तो इसलिए आप अपनी सतर्कता भी बनाए रखें और महोत्सव का आनंद लीजिए। ज़रूर ज़रूर आइए घूमने। तो ये सारा प्लास्टिक का सामान है, देख सकते हैं, बच्चों के खेलने के खिलौने हैं, बड़ी बड़ी सी गाड़ियां हैं प्लास्टिक की, और बहुत ज़्यादा महंगी रेंज में नहीं है, बहुत सस्ते रेंज की हैं, आपके बजट में रहेंगी ये सारी चीज़ें। आप आइए और घूम के जाइए दोस्तों। ये महोत्सव का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए।